हेलो दोस्तों, AAS TV में एक बार आपका फिर से स्वागत है। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट वसीम अकरम आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि hi tech nursery क्या होती है और hi tech nurseries में पौध बनवाने के क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके आप हमारी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। दोस्तों, अगर हम hi tech nursery की बात करें तो बेसिकली एक nursery ही होती है जो पॉली हाउस की तरह बने एक स्ट्रक्चर में चलती है। और हाईटेक की अगर हम बात करें तो हाईटेक का मतलब होता है दोस्तों हाई टेक्नोलॉजी। इस पॉली हाउस की तरह स्ट्रक्चर के अंदर बनी हुई इस nursery में जो हमारी सरफेस होती है वो मिट्टी की ना हो के ये फर्श होता है, यानी कि ये सीमेंटेड फर्श होता है और उसके ऊपर मेटल से बने स्टैंड्स होते हैं और स्टैंड्स के ऊपर हम अपनी जो थर्माकोल ट्रे के अंदर प्रो ट्रे को सेट करके स्टैंड पे हम पौध को रखते हैं। और इसके अंदर जो दोस्तों टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो इसके अंदर हम दो पैरामीटर्स को कंट्रोल कर सकते हैं जो पौध या प्लांट्स के माइक्रो क्लाइमेट के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। पहला है दोस्तों टेम्परेचर, जो हम एग्जॉस्ट फैन और कूलिंग पैड्स की मदद से कर सकते हैं। हम अंदर का टेम्परेचर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और ऊपर से क्योंकि पॉली शीट से कवर होता है तो वहाँ का सनलाइट को हम कंट्रोल कर सकते हैं एलिमिनेटेड शेड नेट की मदद से। और इसके बाद अगर हमें दूसरा पैरामीटर जो पैरामीटर होता है या दूसरी कंडीशन होती है जो प्लांट्स के लिए ज़रूरी होती है वो है दोस्तों रिलेटिव ह्यूमिडिटी, यानी कि वहाँ पर जो आर्द्रता है वो कितनी है या ह्यूमिडिटी है वो कितनी है जो प्लांट्स के लिए न्यूट्रिएंट्स अपटेक में हेल्प करती है। तो वो हम कूलिंग पैड्स की मदद से हेल्प मदद कंट्रोल करते हैं, क्योंकि कूलिंग पैड्स में पानी चलता रहता है और जब पानी वहाँ से मूव होता है तो अंदर की जो ह्यूमिडिटी है वो बढ़ जाती है। जब हमें कभी ऐसा लगता है कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी 80 प्लस अस्सी परसेंट के ऊपर जा रही है तो हम कूलिंग पैड्स को बंद कर देते हैं, सिर्फ एग्जॉस्ट फैन को ही चलाते हैं ताकि जो अंदर की ह्यूमिडिटी है वो वेंटिलेशन के द्वारा कंट्रोल हो सके। दूसरा दोस्तों, इसमें जो हम आ, मीडिया यूज करते हैं वो होती है Cocopeat बेस मीडिया इसे कहते हैं, जिसमें हमारा होता है Cocopeat, वर्मिकुलाइट और परलाइट। एक लिटरली एक रेशियो होता है three is to one is to one, जिस रेशियो में हम इनको मिक्स करते हैं और मीडिया में हम सीड लगाने के बाद Seedlings तैयार करते हैं। Seedlings को तैयार करने के लिए फिर कौन-कौन से हम स्टेप्स फॉलो करते हैं इस पे हम आगे भी वीडियो बनाएंगे, पर अभी के लिए जो मेरा टॉपिक है कि hi tech nursery क्या होती है और hi tech nurseries में Seedlings बनवाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं वो मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब करना चाहूँगा। तो hi tech nursery basically high technology वाली nursery होती है जहाँ पर कूलिंग पैड्स और फ़ैन की मदद से टेम्परेचर और रिलेटिव ह्यूमिडिटी को कंट्रोल किया जाता है। कंट्रोल कंडीशंस में ये प्लांट्स रहते हैं। दूसरा दोस्तों, इरिगेशन का जो काम होता है वो बूम इरिगेशन से होता है। अंदर इसमें सर्कुलेटरी फैंस भी होते हैं, गर्म करने के लिए हीटिंग सिस्टम भी होता है। तो कहने का मतलब यह है कि बाहर के क्लाइमेट से अंदर का क्लाइमेट हमारे हाँ, काफ़ी हद तक हमारे कंट्रोल में होता है ताकि हम प्लांट्स के अकॉर्डिंग उनको मॉडिफाई कर सकें।
दूसरा दोस्तों, hi tech nurseries में जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि इन ट्रेज में जो Seedlings का जर्मिनेशन है वो ऑलमोस्ट 95% के करीब है या उससे भी ज़्यादा है, 100% तक भी हमें जर्मिनेशन देखने को मिलता है। और hi tech nurseries में पौध बनवाने का सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है कि हमें मैक्सिमम जर्मिनेशन मिलता है जितना कि सीड के अंदर पोटेंशियल होता है। और कई बार अभी मार्केट में जो सीडलेस कुकुम्बर या फिर कलर्ड कैप्सिकम या एक मस्क मेलन की वैरायटी है इंथनन, इस सीड की अगर कॉस्ट की बात करें तो ये सात रुपये से इस, एक सिंगल सीड की कॉस्ट सात रुपये से स्टार्ट होती है, सात रुपये, साढ़े सात रुपये, आठ, नौ, दस तक ये इसकी सीड कॉस्ट जाती है। और अगर ऐसे में हमें प्रॉपर जर्मिनेशन ना मिले तो फिर हमारा लॉस काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। इसलिए hi tech nurseries में जो फ़ायदा होता है Seedlings बनवाने का वो हमारा मैक्सिमम जर्मिनेशन होता है, ताकि हमें जर्मिनेशन से होने वाले लॉस से हम बच सके। क्योंकि कोई भी कंपनी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब सीड प्रोड्यूस करता है तो जनरली वो अपना सीड के पैकेट के ऊपर मिनिमम जर्मिनेशन 60% मेंशन करके रखता है, यानी 100 में से अगर 60 सीड से कम जमते हैं तो हम उनको कह सकते हैं, अदरवाइज़ हम उनसे नहीं कह सकते। दूसरा दोस्तों, हम जब hi tech nurseries में पौध बनवाते हैं तो हमारा जो रूट सिस्टम होता है, क्योंकि ये प्रोटेज में तैयार होती है, सॉइललेस मीडियम में तैयार होती है, तो उसमें मैक्सिमम हमारा जो रूट हेयर्स होते हैं वो हमें सेफ पोजीशन में मिलते हैं। जब उसको हम मेन फील्ड में ट्रांसफ़र करते हैं, ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, तो हमारे जो रूट हेयर्स होते हैं जो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन करते हैं न्यूट्रिएंट्स का, तो वो आ, बिल्कुल हमारा सेफ रहता है, वहाँ पर कोई भी डैमेज हमें नहीं मिलता। इसलिए हमारा जो कनेक्शन है ज़मीन के साथ, जब हमारी Seedlings ट्रांसप्लांट होंगी प्रोट्रे से मेन फील्ड में, तो वहाँ पर हमारा जो मोर्टेलिटी होने के चांसेस होते हैं वो काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं और हमें डिजीज़ फ्री और हेल्दी Seedlings हमें hi tech nursery से मिलती है। दूसरा, अभी मैंने आपको दो फ़ायदे बताए। तीसरा बड़ा फ़ायदा ये है कि हमारा जो टाइम मैनेजमेंट है वो बड़े अच्छे से मैनेज हो सकता है। जैसे कि दोस्तों खीरे के केस में या टमाटर की हम बात कर लेते हैं, टोमेटो की Seedlings जनरली तीस दिन में तैयार हो जाती है, पच्चीस से तीस दिन या पैंतीस दिन में बढ़िया Seedlings तैयार हो जाती हैं। तो हम अगर सपोज करिए हमें पंद्रह फरवरी को अपने खेत में टमाटर ट्रांसप्लांट करना है, तो हम पंद्रह जनवरी के आसपास सीडलिंग सो, सीड सोइंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। पंद्रह जनवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक या तो हमारे फील्ड में हमारी कोई और क्रॉप चल रही हो तो वो हमारी चलती रहती है। जैसे ही पंद्रह फरवरी आती है तो हम उससे चार पाँच दिन पहले अपनी मेन क्रॉप को जो अभी चल रही है उसे हार्वेस्ट करके अपने फील्ड को प्रिपेयर कर सकते हैं। या फिर हम आ, हमें इस बीच एक महीने का हमें टाइम मिल जाता है कि हम बढ़िया फील्ड प्रिपरेशन कर सकते हैं और हमें आ, बिल्कुल टाइम पे Seedlings मिल सकती है। एक और फ़ायदा ये है दोस्तों, ऑफ सीजन, जैसे कि कई बार हम कॉलीफ्लावर अर्ली लेते हैं या कि कुकुम्बर लेट लेते हैं या फिर अर्ली लेते हैं, तो उस कंडीशन में हम बाहर अगर डायरेक्ट सीड से प्लांटिंग करेंगे तो हमारा जर्मिनेशन काफ़ी कम होगा, क्योंकि वो टेम्परेचर बाहर होता ही नहीं है जो प्लांट के लिए ज़रूरी होता है। और हाईटेक में हम क्योंकि कंट्रोल कंडीशंस होती हैं तो वहाँ पर हम अर्ली या फिर लेट Seedlings करवा सकते हैं। और कभी बारिश या फिर मौसम का असर, जैसे कि अभी सर्दियों का टाइम चल रहा है तो बाहर काफ़ी लो टेम्परेचर है, पर हाईटेक के अंदर कंपेरेटिवली टेम्परेचर कंट्रोल में रहता है। इसलिए आप hi tech nurseries में अगर पौध बनवाते हैं तो आपका मैक्सिमम जर्मिनेशन, टाइम पे आपको पौध, आपका टाइम मैनेजमेंट, हेल्दी और डिजीज़ फ्री Seedlings और बढ़िया रूट डेवलपमेंट के साथ आपको Seedlings मिल सकती है।
क्योंकि दोस्तों अगर आपकी Seedlings अच्छी होगी तो आपकी फिर आगे की जो क्रॉप होगी वो भी अच्छी होगी और आपका प्रोडक्शन भी काफ़ी अच्छा होगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये कुछ चंद बातें आपके इल्म में इजाफा करेंगी, आपकी नॉलेज को बूस्ट करने में हेल्प करेंगी। और अगर आप हमारी इस तरह की इन्फॉर्मेशन से खुश हैं या फिर आपको पसंद आती हैं और आगे भी आप चाहते हैं कि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती रहें, तो हमारा हौसला अफजाई करने के लिए आप अपने भाई का, अपने दोस्त के लिए इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने ज़रूरतमंद साथियों के साथ शेयर कर सकते हैं और हमारे इस चैनल पर जुड़ने के लिए इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।